हे गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीपी प्लस के इस वाईफाई कैमरे के बारे में। इसका मैंने फुल वीडियो यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दिया है, साथ ही मैंने इसको पूरा कम्प्लीटली सेटअप करके भी दिखाया है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्या आपको इस कैमरे को लेना चाहिए। बाकी इस जो कैमरा है ये मैंने फ्लिपकार्ट की बिग बिलियन डे में एक हज़ार रुपये इसका ख़रीदा था। इसके साथ ही मैंने इसमें एक सौ अट्ठाईस जी बी का मेमोरी कार्ड भी डाला हुआ है, जो लगभग साढ़े आठ सौ रुपये का मुझे पड़ा था। क्या ये कैमरा है वो आप अपने घर में या फिर आप अपनी दुकान में लगाने के लिए बहुत ही अच्छा कैमरा है, ये सब कुछ इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। ये वीडियो कम्प्लीटली इस कैमरे की अच्छाई और बुराई के बारे में होने वाला है। बाकी अगर आप चाहें तो इसका अनबॉक्सिंग वीडियो और कनेक्शन का वीडियो है वो मेरे चैनल पर जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। ये जो कैमरा है ये अभी भी ऑन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर लाइट ब्लिंक कर रही है। बाकी ये जो कैमरा है ये बिल्कुल छोटा सा कैमरा है, इसको आप चाहें तो अपने घर या दुकान के लिए भी ले सकते हैं। बाकी इसके साथ आपको, इस कैमरे के साथ आपको एक चार्जर देखने को मिल जाता है, साथ ही कुछ स्क्रू वगैरह भी दिए गए हुए हैं, आप इसको दीवार पे भी लगा सकते हैं। साथ ही यहाँ पर इसमें एक टाइप सी केबल भी दिए गए हुए हैं, जिससे आप इस कैमरे को ऑन कर सकते हैं। बाकी कैमरे के पीछे की साइड आपको यहाँ पर एक स्पीकर देखने को मिल जाता है, इससे आप कहीं से भी इस कैमरे को सुन सकते हैं। या फिर आप मान के चलिए आप अपने घर से दूर हैं और आप घर में कोई आया है तो आप अपने फ़ोन से ही इस कैमरे के थ्रू बात कर सकते हैं। बाकी इसके आ, आगे की साइड आपको यहाँ पर आईआर सेंसर भी देखने को मिल जाता है, जिससे आप इसको अंधेरे में भी आराम से देख सकते हैं। बाकी इस कैमरे की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी है कि इस कैमरे को आप टाइप सी केबल के साथ भी ऑपरेट कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि जो हमारे घर में नॉर्मल कैमरे होते हैं उनमें बहुत ही तामझाम होता है। तामझाम का मतलब यह है कि उसमें आपको एक अलग से डीवीआर सिस्टम लेना पड़ेगा, उसके लिए आपको एक एसी सप्लाई मतलब आपको एक एसी सॉकेट चाहिए पड़ेगा जो डीसी पे वर्क नहीं करता है। लेकिन ये जो कैमरा है इसमें जो मेमोरी कार्ड है रिकॉर्डिंग के लिए वो उसके अंदर ही डलता है और जो कैमरा है वो टाइप सी से ऑपरेट होता है। टाइप सी से बोले तो इसको आप चार्जर से भी चला सकते हैं। अगर आपके घर में लाइट नहीं है या फिर आप गांव के एरिया में रहते हैं जहां पर लाइट का बहुत ही प्रॉब्लम है, तो आप उस कंडीशन में इस कैमरे को आप पावर बैंक के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। अभी ये कैमरा ऑन है, वो भी पावर बैंक से ऑन है। मैंने आपको लाइव आपको दिखा रहा हूँ, ये पावर बैंक के थ्रू मैंने कनेक्ट किया हुआ है और ये कैमरे में यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक हल्की सी लाइट आपको ग्रीन कलर की दिख रही होगी। तो इस कैमरे को आप पावर बैंक के साथ भी ऑन कर सकते हैं। बाकी सेकंड सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें आपको ज़्यादा केबल की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आपके घर में इंटरनेट कनेक्शन लगा हुआ है या फिर अगर आपके घर में वाईफाई लगा हुआ है पहले से, तो आप इसको वायरलेस के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं घर के इंटरनेट से। खाली इसको आपको चार्जर कनेक्ट करने के लिए आपको एक केबल की ज़रूरत पड़ेगी। बाकी इसको जो रिकॉर्डिंग का सिस्टम है वाईफाई है, तो वाईफाई के थ्रू आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं।
तीसरी सबसे अच्छी बात यह है कि ये जो कैमरा है वो बहुत ही सस्ता है। आपको एक हज़ार रुपये में सिंगल पीस एक कैमरा देखने को मिल जाता है जो कि 360 डिग्री रोटेट होता है। मतलब इसको आप एक जगह पर फिक्स कर सकते हैं, आप दुकान के दाएं और बाएं या फिर आप अपने घर में लगा रहे हैं तो आप इधर उधर का भी इस कैमरे में देख सकते हैं। अगर अब आपके कैमरे के सामने कोई आएगा तो इसमें अलार्म सिस्टम भी आपको देखने को मिल जाता है, ऑटो मोशन है, ऑटो ट्रैकिंग है, बहुत सारी आपको इसमें फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। ये जो कैमरा है वो एक सौ अट्ठाईस जी बी सपोर्ट करता है। लेकिन अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम की मैं आपको बात करके बताता हूँ। पहली बात यह है कि ये जो कैमरा है वो वाटर प्रूफ नहीं है, मतलब आप इसको आउटडोर में नहीं लगा सकते हैं। आप चाहे तो इसको दुकान के अंदर या फिर घर के अंदर ही लगा सकते हैं, क्योंकि ये कैमरा है वो वाटर प्रूफ नहीं है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो कैमरा है उसमें आपको वाईफाई का ऑप्शन दिया गया हुआ है और इसमें सिम कार्ड सपोर्ट नहीं है, ना ही इसमें इंटरनेट केबल लगती है। मान के चलिए आपके घर में इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो आप उस कंडीशन में इस कैमरे को कैसे ऑपरेट कर सकते हैं, क्योंकि इस कैमरे को वाईफाई के थ्रू ही कनेक्ट करना होगा। तो उसके लिए एक बहुत ही अच्छी चीज़ मैं आपको वीडियो में लेके आया हूँ। आप इस तरीके से मार्केट में वाईफाई डोंगल देखने को मिल जाते हैं जो लगभग 1500 से 2000 रुपीज़ के आते हैं। ये मेरे पास एक वाईफाई डोंगल है जिसमें यहाँ पर एक सिम डलती है, जिसके थ्रू आप इसको आप पावर बैंक के साथ कनेक्ट कर सकते हैं या फिर चार्जर के साथ भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसमें से हॉटस्पॉट के थ्रू आप इस वाईफाई को कनेक्ट कर सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि आपने इस डोंगल के अंदर एक जो भी सिम है, एयरटेल, जियो, किसी भी कंपनी के आपने इसके अंदर एक सिम डाली, इस पेन ड्राइव को आप पावर के लिए चार्जर या फिर पावर बैंक के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद इसमें से हॉटस्पॉट आने लगेगा। तो इसका जो पासवर्ड है वो इसके ऊपर ही लिखा हुआ है। घर में कोई स्थायी वाईफाई नहीं है तो उस कंडीशन में आप इस डोंगल को लगा सकते हैं। और बाकी ये जो कैमरा है बहुत ही अच्छा है, एक हज़ार रुपीज़ के हिसाब से बहुत ही बढ़िया है, मेरे ख्याल से तो ज़्यादा बेकार भी नहीं है, आप इसको आराम से लगा सकते हैं। बाकी फुल वीडियो वो मेरे यूट्यूब चैनल पे अपलोड है, आप वहाँ से इसको ईजिली देख सकते हैं। तो बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।